हेलो एवरीवन तो आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि मैंने अपनी rhymes की फ़ाइल कैसे बनाई है, जो कि मैंने NTT के कोर्स करते वक्त बनाई थी। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबके साथ शेयर करी जाए। तो ये हमारा फ़र्स्ट पेज है राइम फ़ाइल का। यहाँ पर मैंने अपने टॉपिक को इंट्रोड्यूस किया है, अपनी फ़ाइल का जो मेन टॉपिक है उसे इंट्रोड्यूस किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाना है कि ये फ़ाइल बनाई किसने है। ये दोनों मैं एक पेज पर ही लिख सकती थी, बट मैंने सोचा क्यों ना एक्स्ट्रा पेज लगाया जाए, थोड़ा अच्छा दिखाया जाए, तो इसलिए मैंने नेक्स्ट पेज पर ये लिखा है। उसके बाद हमने यहाँ पर हिंदी कविताएँ ली हैं। यहाँ पर दो टाइप्स की पोएम है, एक हिंदी और एक इंग्लिश। तो सबसे पहले मैंने हिंदी कविताओं को इंट्रोड्यूस करा है। नेक्स्ट पे हमने इंडेक्स रखा है, सूची। हिंदी में इंडेक्स को सूची कहते हैं, इसलिए हमने हिंदी कविताएँ हैं तो सारे टॉपिक्स हमने हिंदी में ही लिखे हैं। इसके बाद हमारी जो फर्स्ट पोएम है वो है लाल बत्ती। तो लाल बत्ती का पोएम लिखा हुआ है और उसके बाद हमने उसका सारा जो पिक्चर है वो दिखाया हुआ है। नेक्स्ट में आप देखेंगे फलों का राजा, उसकी भी पिक्चर है। और नेक्स्ट पोएम हमारी जो होगी वो है हाथी राजा। हाथी राजा में हमने हाथी की जम्बू की एक पिक्चर बनाई है और उसकी पोएम लिखी है। अब नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट पर हमारा मोर है। मोर में हमने मोर की पिक्चर बनाई है और पोएम है। नेक्स्ट हमारा फूल है। फूल छोटे छोटे फ्लावर्स होते हैं ना, हमने उसके बारे में लिखा है यहाँ पर। ये सारी Poems हैं, rhymes हैं। तो इसके बाद हमने अपने इंग्लिश rhymes भी लिए हैं, उनको भी देख लेते हैं एक बार। इंग्लिश rhymes के लिए मैंने एक अलग से एक पेज लिया है, उस पर मैंने टॉपिक को मेंशन करा है। और इसके बाद हमने एक इंडेक्स भी रखा है, इंडेक्स भी देख लीजिए। इंडेक्स में मैंने सारे टॉपिक्स मेंशन करे हैं, जितने भी Poems के टॉपिक्स हैं, नेम्स हैं, वो सारे मेंशन किए हुए हैं यहाँ पर। तो चलिए फर्स्ट पोएम देखते हैं, मैरीज फ्रॉक। यहाँ पर मैरी ने फ्रॉक पहना हुआ है। और नेक्स्ट पोएम है साउंड्स ऑफ बर्ड्स। दो तरह के बर्ड्स दिखाए हुए हैं और उनके साउंड्स को भी दिखाया हुआ है यहाँ पर। तो चलिए नेक्स्ट पे जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा ब्लू शिप। ब्लू शिप का एक बड़ा सा पिक्चर लिया गया है और उसकी पोएम लिखी हुई है। तो हमारा नेक्स्ट है टेडी बियर। टेडी बियर की एक राइम है और टेडी बियर भी है हमारे। और इसके बाद हमने एक राइम लिया है ए बी सी। तो ए बी सी का एक बड़ा ही क्यूट सा पिक्चर बनाया हुआ है और उसके साथ ए बी सी की एक पोएम भी है। तो चलिए हमारी आज की राइम फाइल ख़त्म हो गई है। Please do like, share, comment and subscribe the channel. Thanks for watching.